Hey guys, welcome back in new video. Guys कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। गाइस मेरा नाम है Shahruddin khan और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Pharmacy wala।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Pharmacy wala को और करें अपने B pharm and D pharm का सपना साकार। डाउनलोड दिया नाउ।
तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, देखिए वही जो Universal Human values है B pharm third semester में, तो उसके देखिए हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको बताए थे। तो टोटल 19 क्वेश्चंस थे, तो आज हम उनको सॉल्व करने वाले हैं और हर एक यूनिट को हम एक ही लेक्चर में कवर करेंगे। बोले तो जैसे कि आज के इस वीडियो में हम देखेंगे यूनिट फर्स्ट को, यानी कि यूनिट फर्स्ट के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को वन शॉट वीडियो में हम कवर करेंगे। तो एक वीडियो में आपकी यूनिट फर्स्ट कवर हो जाएगी, सेकंड में सेकंड यूनिट, थर्ड में थर्ड यूनिट, ऐसे ही चार पांच वीडियोस में आपका पूरा जो Syllabus है वो कवर हो जाएगा और ये आपको पास इजीली करा सकता है। बाकी देखिए कौन कौन से क्वेश्चन है ये देखने के लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस वीडियो को देख लीजिए। एंड बाकी इन क्वेश्चंस का solution जो कि pdf फॉर्म में, वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक अपडेट कर दूंगा मैं एक दो दिन में, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो बात करते हैं आज की जो यूनिट है वो है यूनिट नंबर वन। तो इससे हमारे चार पांच क्वेश्चन हैं, तो उन्हीं को आज हम बारी बारी से सॉल्व करने वाले हैं। तो पहले जो क्वेश्चन है देखिए वह है define value education and discuss need basic guideline and process of value education. तो इसको हम देखते हैं। यहाँ पर देखिए वही जो क्वेश्चन आपका लिखा हुआ है define value education and discuss need basic guideline वगैरह। तो यहाँ पर समझते हैं कि देखिए क्या होती है value education। तो पहले आपने उसकी डेफिनेशन वगैरह बतानी होगी और उससे पहले देखिए आपने समझना होगा कि वैल्यू क्या होती है, बोले तो Human values क्या होती है, जो कि आपके सब्जेक्ट का नेम है Universal Human values। तो इसका मतलब क्या है, आखिर ये क्यों हमें सब्जेक्ट पढ़ना हो रहा है यहाँ पे। तो देखिए वैल्यू को अगर हम हिंदी में बोलें तो उसका मतलब होता है कीमत, यानी कि कुछ उसके अंदर, अ, वैल्यू, वैल्यूबल कुछ चीज़ें होंगी, इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ें होंगी जिसकी वजह से वो हमारे लायक है, वैल्यूबल है या बोले तो कीमती है। तो ऐसे ही ह्यूमंस के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें जो कि बहुत कीमती होती हैं, जो कि पर्सन टू पर्सन अलग-अलग हो सकती हैं और उन्हीं की वजह से हम जो है अपनी फैमिली में, अपनी सोसाइटी में, अपने नेचर में हार्मनी के साथ रहते हैं, मतलब मेल के साथ रहते हैं, प्यार के साथ रहते हैं, उन्हीं को हम बोलते हैं Human values। जैसे कि लिखा है कि those value which helps a man to live in harmony with the world, कि जो भी हमारे आसपास का एनवायरनमेंट है, हमारी फैमिली है, सोसाइटी है, हम खुद के अंदर भी, तो अगर हम अच्छी तरीके से रह पाते हैं, हार्मनी के साथ रह पाते हैं, तो उसका सिंपल रीज़न है वैल्यू, यानी कि Human values। तो ये Human values होती क्या है, जैसे कि आपका रेस्पेक्ट हुआ, लव हुआ, हैप्पीनेस हुआ, लॉयल्टी हुआ, ये जो सारे एग्जाम्पल हैं ये Human values होते हैं। मतलब ह्यूमंस के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें जो बहुत ही कीमती हैं, है ना। तो ये आपकी डेफिनेशन आप ऐसे बता सकते हैं। और ये जो ह्यूमंस वैल्यू होती है वो person to person, culture to culture अलग हो सकती हैं।
तो वही लिखा है कि these value may be different from culture to culture and person to person. लेकिन यहाँ पे एक वर्ड और जुड़ जाता है आपके सब्जेक्ट में कि Universal. Universal, Universal का मतलब आपको पता होगा, यानी कि पूरा यूनिवर्स, जिसमें पूरा कुछ, अ, सारे देश, सारे कल्चर, सारे लोग, पेड़ पौधे, सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो ऐसी Human values जो कि पूरे कल्चर्स के लिए, सभी रिलीजन्स के लिए, सभी कंट्रीज़ के लिए, सभी लोगों के लिए सेम हो, उनको Universal Human values बोलते हैं। यानी कि Human values इंडिविजुअल लेवल पे भी होती है, वो पर्सन के, अ, पर्सन टू पर्सन चेंज होती रहती है। लेकिन Universal Human values ऐसी वैल्यू होती हैं जो पूरे यूनिवर्स के लिए सेम ही होती हैं। तो लिखा है कि those human value which are same to the all human beings for all times and religions are called universal human value. जैसे कि लव हुआ, ऑनेस्टी हुई, friendship, loyalty, brotherhood, kindness, respect, justice. तो ये कुछ ऐसी वैल्यू होती हैं जो सब कल्चर में बराबर होती हैं। चाहे आप कोई से भी कल्चर को ले लो, चाहे किसी भी कंट्री को ले लो, तो सब जो है इनको फॉलो करते हैं और ये हर जगह प्रेजेंट होती हैं। इस, इन्हीं को हम बोलते हैं Universal Human values. अब हमारे जो क्वेश्चन जो पूछा गया है ना, वो एक्चुअली में डिफाइन Value education, कि ये Value education क्या होती है। यानी कि ऐसी एजुकेशन जो कि इन्हीं वैल्यू की इंपॉर्टेंस को हमको समझाती है कि ये आपके जीवन में बहुत ज़रूरी होती हैं सारी चीज़ें। क्या क्या, लव, ऑनेस्टी, फ्रेंडशिप, लॉयल्टी, ये सारी चीज़ें। तो इनको समझाने के लिए या बोले तो इनकी इंपॉर्टेंस को बताने के लिए दी गई एजुकेशन, वही हमारी Value education कहलाती है। तो सिंपली लिखा है कि the education which can teach the importance of human value and transform a person accordingly is called value education. यानी कि एक ऐसी एजुकेशन जो कि किसी भी स्टूडेंट को अगर दी जाती है तो वो उसकी पर्सनैलिटी को डेवलप करती है कि कैसे आपने दूसरों के साथ बिहेव करना है, कैसे आपने, अ, फैमिली के साथ रहना है, कैसे सोसाइटी के साथ रहना है और कैसे नेचर के साथ में आपने हार्मनी बना के रखना है, मेल बना के रखना है। तो उसी एजुकेशन को Value education बोलते हैं। तो ये आपको क्लियर हुआ। तो यहाँ पे आगे हमारे यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है कि discuss need and basic guideline and process of value education. आखिर ज़रूरत ही क्यों पड़ रही है हमको इस Value education की। तो यहाँ पे देखिए वही जो पॉइंट लिखा हुआ है नीड ऑफ Value education की, Value education की ज़रूरत क्यों है आखिर इस सब्जेक्ट को, या बोले तो Value education हम दें ही क्यों, उसकी ज़रूरत क्यों पड़ रही है। तो पहला पॉइंट जो है बहुत ही सिंपल है, देखिए थ्योरेटिकल है, बिल्कुल आप रिलेट करते चलेंगे इन चीज़ों से और आपको ऐसे ही याद हो जाएगा। तो आजकल की जो एजुकेशन है वो आपकी जो है नॉलेज बेस्ड है या टेक्निकल बेस्ड है, लेकिन कुछ स्टूडेंट हैं या बोले तो हम ही खुद क्यों ना हो, तो हमारे अंदर कुछ अदर पहलू भी होते हैं, कुछ अदर एस्पेक्ट भी होते हैं, तो उनको भी पूरी तरीके से डेवलप होना ज़रूरी है। तो सिंपली वही लिखा है कि today's education is technical और knowledge based, but in student the other aspect like physical, emotional, social and mental are properly not develop. मतलब कुछ अदर भी फैक्टर्स होते हैं इमोशनल, सोशल, मेंटल, जो कि एक्चुअली में डेवलप होने चाहिए, लेकिन आजकल की एजुकेशन ऐसी नहीं है, वो हमको ये सारी चीज़ें कम सिखाती हैं। तो इसी को सिखाने के लिए यही Value education जो है इंपॉर्टेंट यहाँ पे रोल प्ले करती है। मतलब एक स्टूडेंट की पर्सनैलिटी को डेवलप करने में Value education का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है।
तो ये जो है पॉइंट आप बना के लिख सकते हैं ऐसे। और दूसरा जो पॉइंट है देखिए वो है value education develop harmony in family, society and nature, कि value education की वजह से हम फैमिली में, अपने आसपास सोसाइटी में, अपने नेचर के साथ में हार्मनी यानी कि प्रेम मेल भाव के साथ रह सकते हैं। तीसरा पॉइंट कि value education हमको हमारे जो भी नीड है कि आखिर एक्चुअली में हमको चाहिए क्या, हमारी लाइफ में क्या उद्देश्य है, ये वो बताती है, और आपका गोल क्या है ये उसको भी विजुअलाइज करती है, उसको भी ये बताती है। तो ये होता है इंपॉर्टेंट किसका, value education का। एंड तीसरा, चौथा पॉइंट है कि value education guide our behaviour, हमारे बिहेवियर को वो गाइड करती है कि how to behave और how to not behave, कैसे बिहेव करना है, कैसे बिहेव नहीं करना है, ये इसकी इंपॉर्टेंस है। एंड लास्ट वन कि it evaluate our beliefs and assumption, कि हमारे जो बिलीफ्स हैं, मतलब हम, हम हमारे जो विश्वास हैं, आप कई बार वो बोलते हैं कि अंधविश्वासी होते हैं, तो जो आप जिस चीज़ को मानते हैं, जिस पे बिलीफ आप रखते हैं, तो ये आप उनको एवेलुएट भी कर सकते हैं, चेक भी कर सकते हैं value education की मदद से। तो यह है नीड ऑफ value education की, क्यों ज़रूरत है value education की। और इसके बाद देखिए नेक्स्ट हमारा टॉपिक देखिए वो है basic guideline for value education की। जो value education है अगर हम किसी को प्रोवाइड कर रहे हैं तो कौन कौन सी गाइडलाइन को फॉलो करनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला पॉइंट है, बहुत ही सिंपल है कि Universal, यानी कि जो आपकी value education जो आप प्रोवाइड कर रहे हैं वो Universal होनी चाहिए, वो किसी एक ही धर्म के लिए या किसी एक ही कंट्री के लिए या एक ही जैसे लोगों यानी कि गोरे ही लोगों के लिए नहीं होनी चाहिए, वो सभी के लिए होनी चाहिए, Universal. सेकंड रेशनल की वो किसी ब्लाइंड ट्रस्ट यानी कि अंधविश्वास पे बेस्ड ना हो, वो हमारे आर्ग्यूमेंट पे बेस्ड होनी चाहिए, मतलब हम तर्क दे सकें, किसी को बता सकें रीज़न के साथ, वो उस पर बेस्ड होनी चाहिए। दूसरा है कि नेचुरली एक्सेप्टेबल, कि वो सभी के लिए, सभी ह्यूमन बींग्स के लिए वो नेचुरली एक्सेप्टेबल होनी चाहिए, वो हार्मनी डेवलप करे, मतलब प्रेम भाव को बढ़ाए, ऐसी हमारी एजुकेशन होनी चाहिए। एंड फोर वन जो है वेरीफाइलेबल, कि वो वेरीफाइलेबल होनी चाहिए, मतलब उसको आप सत्य, सत्यापित कर सकें एक्सपीरियंस के बेस पे, मतलब वेरीफाई कर सकें, वो ऐसी होनी चाहिए। एंड फिफ्थ वन की लीडिंग टू हार्मनी, कि जब भी हम value education को अगर प्रोवाइड करें तो वो हमारे अंदर, हमारी फैमिली में, हमारी सोसाइटी में, हमारे नेचर में वो हार्मनी को डेवलप करे, तो वो है लीडिंग टू हार्मनी, ये ऐसी होनी चाहिए। And last one all encompassing, यानी कि सर्व समाहित, यानी कि उसके अंदर सारी चीज़ें समाहित हों, सारी चीज़ें आती हों, यानी कि हम, हमारी फैमिली, हमारी सोसाइटी, हमारा नेचर, सारा कुछ पूरा यूनिवर्स आना चाहिए, तो वो है ऑल एनकम्पेसिंग। तो ये जो है कुछ गाइडलाइन है किसकी, value education की। और इसके बाद देखिए लास्ट में हमारा एक और पॉइंट बचा हुआ है जो कि प्रोसेस ऑफ value education, और इसके बाद ये हमारा टॉपिक यानी कि क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। अ, मतलब प्रोसेस ऑफ value education कहने का मतलब है कि जो value education है उसकी क्या प्रोसेस होती है, वो कैसे दी जाती है। तो यहाँ पर देखिए सिंपली एक लाइन मैंने हाईलाइट कर रखी है, तो वो है कि the process of value education based on self exploration, कि ये सेल्फ एक्सप्लोरेशन पे बेस्ड होती है। सेल्फ एक्सप्लोरेशन का मतलब है कि खुद का, खुद को एक्सप्लोर करना, खुद की जांच करना, या बोले तो स्वयं की खोज, मतलब अपने अंदर इन्वेस्टिगेशन करना कि एक्चुअली में आप हैं कौन। आप हैं कौन का मतलब है कि आप प्रेजेंट टाइम में कहाँ पे खड़े हैं एंड आपको जाना कहाँ पे है, आपको क्या लाइफ में रियली में चाहिए। तो वो जब आपको सवालों के जवाब मिल जाएंगे तो वही कहलाता है सेल्फ एक्सप्लोरेशन। जब सेल्फ को आप एक्सप्लोर करोगे, खुद के अंदर आप जांच करोगे, तब जब से, उसके बाद ही जो है Value education की प्रोसेस स्टार्ट होती है। सो सिंपली लिखा है कि it is the process of investigation within myself and find out what you are and what you really want. तो आपने इस तरीके से ही लिखना होगा ये प्रोसेस में। And the process of self exploration include two thing. इसके अंदर दो चीज़ें आती हैं। सबसे पहला है कि natural acceptance, verification at level of natural acceptance, and second experiential validation in living. कि सबसे पहले कि जो भी प्रपोजल है, जो भी कंडीशन है, आप उसको देखो कि वो नेचुरली एक्सेप्टेबल है या फिर नहीं है। एंड सेकंड वन कि एक्सपीरियंशियल वैलिडेशन, और उसके बाद अगर वो नेचुरली एक्सेप्टेबल है, मतलब सारी चीज़ें वो सोसाइटी के लिए, फैमिली के लिए, नेचर के लिए अगर वो ठीक है, तो उसको देन आप एक्सपीरियंस के साथ में वैलिडेट करो, वही कहलाता है एक्सपीरियंशियल वैलिडेशन। अब यही जो क्वेश्चन है ना सेम आगे मतलब एक्सटेंड होने वाला है, सेकंड क्वेश्चन यही आएगा। मैं आपको दिखा दूं, define self exploration and explain process of self exploration by concept of natural acceptance and experiential validation. मतलब आपको यहाँ के अगर नहीं भी समझ में आता है तो डोंट वरी, आपको अगले क्वेश्चन में समझ में आ जाएगा, ठीक है। एंड लास्ट में एक और लाइन आपको बतानी है कि this process of self exploration helps you be in harmony with yourself and in harmony with everything around. और इसी सेल्फ एक्सप्लोरेशन की वजह से आप खुद के साथ हार्मनी में रहेंगे, फैमिली के साथ, नेचर के साथ, सोसाइटी के साथ। तो ये होती है process of value education. Simply बोले तो सेल्फ एक्सप्लोरेशन करना ही, आ, करने से ही हमारी जो एजुकेशन की जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होती है। तो इस तरीके से आपने दिखाना होगा। एंड ये जो क्वेश्चन आपको कंप्लीट हुआ है सेवन या टेन मार्क्स में आता है। आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो सेकंड क्वेश्चन की हम बात करते हैं जो कि मैंने आपको दिखाई दिया है, क्या है सेल्फ एक्सप्लोरेशन वो आपने बताना है, और क्या इसकी प्रोसेस होती है डिटेल में वो आपने बताना है। तो ये भी सेवन या टेन मार्क्स में क्वेश्चन आ जाता है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं सेल्फ एक्सप्लोरेशन, यानी कि स्वयं की खोज, खुद की जांच करना। तो वर्ड को ब्रेक कर दो, self plus exploration. Self means in one self, यानी कि किसी के अंदर, आपके अंदर या मेरे अंदर, एंड इन्वेस्टिगेशन मतलब जांच करना, इवेल्युएशन करना, वही कहलाता है सेल्फ एक्सप्लोरेशन, यानी कि खुद की जांच करना, वही है सेल्फ एक्सप्लोरेशन। तो सिंपली आपने डिफाइन कैसे करना है कि self exploration is the process of investigating within our self and finding out what is right and valuable to us. यानी कि इस चीज़ का पता लगाना खुद की जांच करते दौरान कि क्या चीज़ हमारे लिए वैल्यूबल है, क्या हमको चाहिए और क्या हमारे लिए ठीक है, तो वही कहलाता है सेल्फ एक्सप्लोरेशन। अभी मैं आपको एग्जांपल से बताऊंगा और आपको बेटर समझ में आएगा। जैसे कि सिंपली देखिए मैं आपको समझाने की कोशिश करूं, जैसे कि मैं हूं खुद, मैं अपना एग्जांपल देता हूं। अगर मैंने खुद का एक्सप्लोरेशन करना है, खुद की जांच करनी है, तो मैंने आपको, मैंने पता लगाना होगा कि क्या ऐसी चीज़ें हैं जो मेरे को हैप्पी करती हैं।
क्या मेरी हॉबीज़ हैं, क्या मेरी स्ट्रेंथ है, क्या मेरी वीकनेस है, क्या मेरा गोल है, कहाँ पे मैं अभी खड़ा हूँ, क्या मेरे को लाइफ में चाहिए, क्या नहीं चाहिए, क्या काम मेरे को करना है। तो वही कहलाता है सेल्फ एक्सप्लोरेशन की खुद की जांच करना। और ये चीज़ें हम करते भी रहते हैं, जैसे कि अभी भी बहुत से स्टूडेंट को पता ही नहीं कि उनका गोल क्या है, लेकिन उनको चाहिए कि वो खुद को एक्सप्लोर करें कि आपको लाइफ में क्या चाहिए और आपने करना क्या है। तो सिंपली आपको समझ आ गया हो कि एक्सप्लोरेशन या बोले तो सेल्फ एक्सप्लोरेशन का मतलब क्या है। तो एक और लाइन यहाँ पे लिखा है कि through self exploration you will know what you are and what you really want. इसके द्वारा आपको ये पता चलेगा कि आप हैं कौन और आपको चाहिए क्या लाइफ में, या आप क्या कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपने देखिए हेडिंग डालनी होगी, कंटेंट आपने बताना होगा, क्वेश्चन पूरा डिटेल में बताना है ना सेवन टेन मार्क्स में, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने सॉल्व किया है। तो सेल्फ एक्सप्लोरेशन के क्या क्या कंटेंट होते हैं, तो दो चीज़ें, दो सवालों को आपको जवाब चाहिए होता है। पहला है कि माई डिज़ायर है, माई गोल, कि आपको रियली में लाइफ में चाहिए क्या, वो है डिज़ायर या गोल। तो इस सवाल का आपको जवाब चाहिए, मतलब जवाब लेना है खुद से। एंड लास्ट वन सेकंड की माई प्रोग्राम की इन जो भी मेरे गोल हैं, जो भी मेरे डिज़ायर है, उनको अचीव करने के लिए मेरे पास क्या मतलब क्या प्रोग्राम है, मतलब क्या मैंने प्लान कर रखा है। तो ये चीज़ें आती हैं कंटेंट यानी कि सेल्फ एक्सप्लोरेशन में, इन दोनों सवालों का जवाब हमको चाहिए होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पर्पस ऑफ सेल्फ एक्सप्लोरेशन की, आखिर ज़रूरत क्यों पड़ रही है इसकी। तो जैसे कि मैंने आपको बताया अभी कि after self exploration we can know many aspect of our personality, like कि हमारी हेल्थ कैसी है, तो ये हम सेल्फ एक्सप्लोरेशन से पता कर सकते हैं। आपकी क्या हैबिट्स हैं जो आपको हैप्पी प्रोवाइड, मतलब आपको हैप्पीनेस वो प्रोवाइड करती हैं। इसके अलावा आपकी हॉबीज़ क्या है, वीकनेस क्या है, स्ट्रेंथ क्या है, तो इन सारे एस्पेक्ट को हम अपनी पर्सनैलिटी के एस्पेक्ट को पता कर सकते हैं सेल्फ एक्सप्लोरेशन से। एग्जाम्पल की बात करें जैसे कि आपका प्रेजेंट में क्या स्टेटस है, जैसे कि सपोज करिए अभी आप b pharm 3rd सेमेस्टर में आपके सेकंड सेमेस्टर में सेवेंटी परसेंट मार्क्स आए थे, अब आपका टारगेट है कि आपको नाइन्टी या एट्टी परसेंट मार्क्स लाने हैं, तो ये जो है सेल्फ एक्सप्लोरेशन से ही आपको पता चलेगा कि आपका क्या करंट स्टेटस है, करंट मार्क्स आपके सेवेंटी परसेंट है, आपने अब क्या प्लान किया है एट्टी परसेंट मार्क्स लाने के लिए। तो यही है पर्पस या बोले तो इम्पोर्टेंस ऑफ सेल्फ एक्सप्लोरेशन की क्यों आपने करना चाहिए, क्यों ये ज़रूरी है। और इसके बाद देखिए यहाँ पे हमारा लास्ट पॉइंट इसमें बचा हुआ है, देखिए वो है प्रोसेस ऑफ सेल्फ एक्सप्लोरेशन, कि जो सेल्फ एक्सप्लोरेशन करते हैं उसकी क्या प्रोसेस है। तो उसके दो स्टेप्स होती हैं, मैं अभी आपको बताऊंगा। और सेल्फ एक्सप्लोरेशन करने से पहले देखिए आपने कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना है कि whatever is stated is only a proposal, कि कोई भी स्टेटमेंट हो तो वो एक प्रपोजल ही है, आप उसको सही ही ना समझ लें या उसको गलत ही ना समझ लें। सो लिखा है कि so do not assume it true और false and do not accept और reject on the basis of other people, कि कोई भी कंडीशन है या कोई भी प्रपोजल है, कोई भी आपके सामने न्यू चीज़ है, तो आप उसको देखते ही गली, गलत या बोले तो सही नहीं कह, कह दें।
उसको ना ही किसी दूसरे लोगों के कहने पे सही गलत ठहराते हैं। तो उसको आपने सही गलत कब कहना है, तो लिखा है कि verify it on your reasoning and experience, कि खुद के रीजन से या एक्सपीरियंस के बेस पे आपने उसको राइट अंडरस्टैंडिंग के थ्रू एक्सेप्ट या बोले तो रिजेक्ट करना है। तो ये सेल्फ एक्सप्लोरेशन से पहले चीज़ें ध्यान में रखनी होती हैं। और सेल्फ एक्सप्लोरेशन में टू स्टेप्स होती हैं, एक है natural acceptance and second one है एक्सपीरियंशियल वैलिडेशन। तो यही देखिए क्वेश्चन में पूछा भी गया है किस तरीके से कि, अ, लिखा है कि, अ, define self exploration and explain the process of self exploration by concept of natural acceptance and experiential validation. ठीक है, तो पहले हम देखते हैं नेचुरल एक्सेप्टेंस। नेचुरल मतलब कि कोई भी आपका प्रपोजल है, प्रपोजल कहने का मतलब कि कोई भी नया आपका ऑब्जेक्ट या कोई भी आपका गोल, तो first of all we see whether the proposal is acceptable as per naturally acceptance और नॉट। मतलब सबसे पहले आपको ये देखना होता है कि जो भी आपका प्रपोजल है, जो भी आपका वो, अ, न्यू गोल है, क्या वो नेचुरली एक्सेप्टेबल है, मतलब वो आपके लिए, आपके आसपास के लोगों के लिए, आपके इन्वायरमेंट के लिए वो एप्लीकेबल है या फिर नहीं है। मतलब सपोज करिए आपको कोई गोल है, उससे आपके फैमिली वाले ही खुश नहीं है या बोले तो आप खुद ही खुश नहीं है, तो फिर क्या फ़ायदा। तो ये फर्स्ट स्टेप होती है सेल्फ एक्सप्लोरेशन की। एंड सेकंड वन जो कि है यहाँ पे वो है एक्सपीरियंशियल वैलिडेशन, कि ठीक है हमारा जो गोल है वो नेचुरली एक्सेप्टेबल है, अब आपने उसको वेरीफाई करना है, एक्सपीरियंस के बेस पे वैलिडेट करना है, उसी को हम बोलते हैं एक्सपीरियंशियल वैलिडेशन। लिखा है कि when we believe that something is right then we have to validate it on the basis of experience, कि जब हम ये बिलीव करते हैं कि ये चीज़ हमारे लिए सही है या गलत है, तो उसको हमने क्या करना है, वैलिडेट करना होता है एक्सपीरियंस के बेस पे, और उसी को हम बोलते हैं एक्सपीरियंशियल वैलिडेशन। तो नेम सही आ रहा है। So to validate proposal we live according to the proposal and find out the result. And ये पता करने के लिए कि जो हमारा प्रपोजल है, जो भी हमारा वो टारगेट है, वो सही है या नहीं है, तो ये पता करने के लिए हमने उसी के अकॉर्डिंग रहना होता है और एक्सपीरियंस के बेस पे उसको पता करना होता है कि क्या उसका रिजल्ट है, वो सही चीज़ है या बोले तो गलत है। तो यहाँ पे आपने दो सवालों के जवाब चाहिए होते हैं, दो चीज़ें आपने देखनी होती है। पहला है कि behaviour with other human being, कि जो भी आपका प्रपोजल है उसका अदर ह्यूमन बीइंग के साथ क्या इंटरेक्शन रहेगा, क्या बिहेवियर रहेगा। तो लिखा है कि if it lead to mutual fulfilment and mutual happiness, अगर ऐसा कोई प्रपोजल है कि वो आपस में मतलब कि, अ, हैप्पीनेस को बनाए, फुलफिलमेंट करे, मतलब हार्मनी को डेवलप करे, तो उसका मतलब होता है कि वो आपके लिए सही है, अदरवाइज जो प्रपोजल है वो गलत है। तो आपको ये सवाल का जवाब चाहिए होता है कि वो अदर ह्यूमन बीइंग के साथ में कैसा उसका बिहेव रहेगा। तो ये है पहला पॉइंट। एंड सेकंड वन की यहाँ पे कि वर्क विद नेचर, कि नेचर के साथ में वो उसका क्या रिलेशन रहने वाला है, क्या वो प्रोस्पेरिटी या बोले तो हार्मनी को डेवलप कर भी पाएगा या नहीं।
तो वही है कि if it lead mutual prosperity so right otherwise wrong, कि अदर अगर आपका जो प्रपोजल है वो म्यूचुअल प्रॉस्पेरिटी को लीड करता है, मतलब प्रॉस्पेरिटी हैप्पीनेस वगैरह रहती है नेचर के साथ भी, तो वो सही है, अदरवाइज गलत है। तो सिंपली देखिए आपने इस तरीके से ये जो है चार्ट सा बनाना होगा, ये जो मैंने दिखा रखा है कि अगर आपके पास कोई प्रपोजल है तो फर्स्ट स्टेप है कि उसको वेरीफाई करो नेचुरल एक्सेप्टेंस के बेस पे कि वो नेचुरली एक्सेप्टेबल है या फिर नहीं है, वो आपके द्वारा, आपकी फैमिली के द्वारा, आपके नेचर के द्वारा, वो सारी चीज़ें। देन राइट अंडरस्टैंडिंग, कि अब उसके बाद उसकी अंडरस्टैंडिंग करो, बोले तो कि वो प्रपोजल सही है या गलत है ये पता करो, किसके बेस पे, नेचुरल एक्सेप्टेंस के बेस पे, यानी कि अगर वो एक्सेप्टेबल है मतलब सही है, अगर एक्सेप्टेबल नहीं है तो वो गलत है। ऐसे ही उसके बाद सेकंड स्टेप है कि उसको एक्सपीरियंस के बेस पे वैलिडेट करो, आप उसको खुद रह करके देखो ऐसी कंडीशंस में। एंड दो क्वेश्चंस के जवाब आप मांगो कि behaviour with other human being, कि उस प्रपोजल का दूसरे ह्यूमन बीइंग के साथ क्या बिहेवियर रहता है। And second work with nature, कि नेचर के साथ में क्या रिलेशन रहेगा उस प्रपोजल का, क्या वो म्यूचुअल प्रॉस्पेरिटी को मतलब लीड करेगा या नहीं, या, या हैप्पीनेस रहेगी नेचर के साथ में या नहीं, हार्मोनी डेवलप हो पाएगी या नहीं। अगर ये चीज़ें हो जाती हैं तो उसी को हम बोलते हैं राइट अंडरस्टैंडिंग, कि मतलब सही गलत का पता लगाना कि वो हमारे लिए ठीक है, वैल्यूबल है या फिर नहीं है। जब आपको राइट अंडरस्टैंडिंग हो जाती है अपने प्रपोजल को लेके, अपने किसी भी टारगेट को लेके, तो आपको तीन चीज़ें मिलती हैं। एक है एश्योरेंस, यानी कि आपको विश्वास हो जाता है कि वो चीज़ सही है। दूसरा सेटिस्फैक्शन आपको मिलता है, एंड तीसरा मिलता है यूनिवर्सलिटी। यूनिवर्सलिटी कहने का मतलब है कि वो पूरे यूनिवर्स के लिए, या बोले तो वो चेंज नहीं हो सकती, वो सेम ही रहेगा। तो ये तीनों चीज़ें मिलती हैं आपको सेल्फ एक्सप्लोरेशन से। तो आपने इस तरीके से दिखाना होगा। एंड लास्ट में वही लिखा है कि after natural acceptance and experiential validation we have to understand that the proposal is wrong and right, wrong और right. This called right understanding and it gives assurance, satisfaction, satisfaction and universality. तो वही बात जो मैंने आपको यहाँ पे बताई है वो मैंने आगे करके आपको लिख दिया है। तो इस तरीके से ये जो क्वेश्चन है आपका वो कवर होता है कि क्या है सेल्फ एक्सप्लोरेशन और क्या है उसकी process on the basis of natural acceptance and experiential validation. तो दो क्वेश्चन यहाँ पे हमारे कवर हो चुके हैं जो कि लॉन्ग क्वेश्चन है। बाकी इसके बाद जो हमारे क्वेश्चन हैं ना वो हमारे शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन जो है वो है हमारा what do you mean by happiness and prosperity. Happiness क्या होती है और प्रॉस्पेरिटी क्या होती है, टू मार्क्स में पूछ लेता है। कई बार ऐसे पूछा जाता है कि क्या happiness and prosperity same same है या अलग है, आपको बताना पड़ेगा। तो हैप्पीनेस का मतलब होता है कि it is the state of mind when we feel harmony in all aspect of life, कि जब हम लाइफ के हर एक पहलू में हार्मनी फील करते हैं, मतलब प्रेम भाव, रेस्पेक्ट, लॉयल्टी, फ्रेंडशिप, तो अपने माँ बाप के साथ अपना मोहब्बत, तो वो जो सारी चीज़ें जो होती हैं वो हमको हैप्पी फील कराती हैं। तो सिंपली आपने वही लिखना होगा, या फिर आप खुद भी बना करके लिख सकते हैं कि happiness it is a condition when we feel या enjoy every moment of our life in every condition, that is called happiness. तो सिंपली जैसे जैसे कि अगर आपको सक्सेस मिल रही है तो आप हैप्पी हैप्पीनेस फील करते हैं। आपका जो ट्रस्ट है अगर वो किसी पर है या बोले तो किसी को आप पर ट्रस्ट है तो उस ट्रस्ट की वजह से भी आप हैप्पी फील करते हैं। आपको रेस्पेक्ट मिलती है तो आप हैप्पी फील करते हैं। तो यहाँ पर सिंपली ऐसे एग्जाम्पल से आप बता सकते हैं। एक और इम्पोर्टेंट लाइन जो कि अगर आप लिख कर आते हैं तो काफ़ी इफेक्टिव लगेगा कि if you have money what feel it sufficient then you are happy. कि अगर आपके पास रुपया है, मनी है और आप ये फील करते हैं कि मेरे लिए काफ़ी है, इतना ही काफ़ी है, तो आप हैप्पी हैं। और अगर आपके पास रुपये हैं और आप ऐसा फील करते हैं कि ये अभी भी कम है, मेरे को और चाहिए और चाहिए, तो मतलब आप हैप्पी नहीं हैं। तो सिंपली ये है आपकी हैप्पीनेस। सेकंड वन जो है प्रोस्पेरिटी। प्रोस्पेरिटी का मतलब होता है कि it is the feeling of having more physical facilities than required, की जो हमको फिजिकल फैसिलिटीज एक्चुअली में चाहिए उनसे भी ज़्यादा फिजिकल फैसिलिटीज हमारे पास अवेलेबल है। एग्जाम्पल की बात करें कि हमको अगर एक कार चाहिए और एक कार की बजाय हमारे घर में चार कारें हैं, तो ये जो है हमारी क्या है, प्रोस्पेरिटी कही जाएगी। तो simply if money is more than requirement it is prosperity. आप एग्जाम्पल दे सकते हैं कि अगर एक्चुअली में आपको सौ रुपये चाहिए और आपके पास पाँच सौ रुपये हैं, या बोले तो आपके माँ बाप पाँच सौ रुपये दे रहे हैं, मतलब आप प्रोस्पेरस हैं, आपके पास प्रोस्पेरिटी है। तो ये है क्वेश्चन का जवाब कि अब प्रोस्पेरिटी और हैप्पीनेस सेम है या फिर नहीं, तो ये सेम नहीं है। ठीक है, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है टू मार्क्स में कि what are the four level of living, कि जो लिविंग के जो लेवल होते हैं चार, वो कौन कौन से हैं। देखिए चार लेवल्स होते हैं, लिविंग इन माई सेल्फ, कि खुद के अंदर रहना, वो एक अपना इंटरनल एक लेवल होता है। Second living in family, family के साथ रहना। लिविंग इन सोसाइटी, सोसाइटी का level, and living in nature. तो आपने सिंपली यही क्वेश्चन का जवाब देना होगा। ये ना दो तीन बार आ चुका था क्वेश्चन, इस तरीके से मैंने सॉल्व कर, सॉल्व करके आपको यहाँ पे बताया, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। एंड इसमें देखिए एक और क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ, ये मैंने एक्चुअली में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में नहीं लिखा था, लेकिन बाद में मेरे को ये इंपॉर्टेंट लगा कि देखिए लिखा है कि क्वेश्चन आपका कि give the full form of S V D D, S S D D, S S S and explain them, कि ये क्या होती है फुल फॉर्म आपको बतानी है और इनका मतलब क्या है। देखिए एस वी डी डी का मतलब है साधन विहीन दुखी दरिद्र, हिंदी है आपको समझ आ जाएगा। साधन विहीन यानी कि जिसके पास साधन नहीं है, दुखी दरिद्र जो परेशान है दुखी है। तो सिंपली आपने लिखना है कि unhappy due to not having physical facilities, कि फिजिकल फैसिलिटीज या साधन नहीं होने की वजह से वो खुश नहीं है, उसको बोलेंगे एस वी डी डी, साधन विहीन दुखी दरिद्र। तो ये ना कुछ मतलब पीपल्स होते हैं, आदमी होते हैं, लोग होते हैं हमारे आसपास, तो तीन तरह के लोग होते हैं, S P D D, S S D D and S S S S. तो यहाँ पे एस एस डी डी का मतलब है कि साधन संपन्न दुखी दरिद्र, कि कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जिनके पास साधन भी हैं फिर भी वो दुखी हैं, जैसे कि कुछ बड़े बड़े लोग होते हैं जो खुश नहीं रह पाते, इवन उनके पास बहुत सारे रुपए पैसे और प्रॉपर्टी होती है। तो लिखा है कि unhappy although They have physical facilities. तो यहाँ पे इसकी फुल फॉर्म और इसका मतलब है। एंड लास्ट में एस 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 मतलब साधन संपन्न सुखी समृद्ध, कि जिसके पास साधन है और वो सुखी भी है और वो खुश भी है, तो वो है आपका एस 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 एस, यानी कि having both happiness and prosperity. तो यहाँ पे इस तरीके से आपकी जो यूनिट फर्स्ट है ना, उसके हमारे चार पांच क्वेश्चंस थे, तो मैंने यहाँ पे कवर कर दिए हैं। आई होप ये आपको सारा कुछ क्लियर हो गया होगा। बाकी इसका solution जो pdf फॉर्म में वो डिस्क्रिप्शन में लिंक अपडेट हो जाएगा। एंड नेक्स्ट में हम यूनिट सेकंड को कवर करेंगे, उससे भी दो तीन क्वेश्चन हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट उसी वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you, have a nice day.